हेलो गाइस, कैसे हो आप सब दोस्तों। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। RCB टीम अपना दूसरा मैच पंजाब किंग्स के खिलाफ खेलने वाली है 25 मार्च को। पहले मैच में RCB ने ओपनिंग में अच्छी शुरुआत की थी। faf duplesis ने ताबड़तोड़ शुरुआत करते हुए टीम को अच्छी स्टार्ट दिलाई थी। लेकिन भाइयों, फैंस का ये मानना है कि RCB टीम को will jacks को प्लेइंग 11 में एडजस्ट करना चाहिए, किसी भी हालत में उन्हें खिलाना चाहिए, क्योंकि वो बहुत दिल से चाह रहे हैं कि RCB team management Will Jacks के अच्छे फॉर्म का फायदा उठाए। तो कैसे जो है will jacks दूसरे मैच में हमें खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं, टीम मैनेजमेंट क्या करके will jacks को खिला सकती है, इसके बारे में हमारी ये छोटी सी वीडियो होने वाली है। आगे सारी जानकारी आपको डिटेल में दूंगा। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो को शुरू करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। और दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि यार ओनली RCB के ही नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, अगर उसे ज्वाइन नहीं किए हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। फटाफट जाओ, लिंक पर क्लिक करो, ज्वाइन करके रख लो, क्योंकि पूरे IPL RCB team की कोई भी अपडेट सबसे पहले वहीं पर मिलेगी। तो भाई यार फटाफट ज्वाइन कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला मुकाबला चेन्नई से हारने के बाद RCB टीम पूरा प्रयास करेगी कि दूसरे मैच में पहली जीत हासिल करके दो महत्वपूर्ण अंक हासिल किए जाए, ताकि आने वाले मैचेस RCB टीम जो है आत्मविश्वास के साथ खेले। लेकिन इस मैच में एक अलग कॉम्बिनेशन के साथ टीम को उतरना पड़ेगा, क्योंकि मैच जो है चिन्नास्वामी के स्टेडियम में है। यहाँ पर बल्लेबाजों का बोलबाला रहता है, गेंदबाजों के लिए कुछ खास नहीं है। हमें बहुत ज़्यादा मार्जिन में छक्के चौके देखने को मिलने वाले हैं। अब दोस्तों, इस मैच में सभी फैंस का ये मानना है कि RCB टीम को will jacks को चांस देना चाहिए। तो यहाँ पर पहली बड़ी चीज़ यह है कि RCB के टॉप 3 ओवरसीज प्लेयर तो फिक्स हैं, जिसमें faf duplesis, glenn Maxwell और cameron green, ये तीनों कंफर्म हमें खेलते हुए नजर आएंगे ही। चौथे प्लेयर के तौर पर RCB के लिए दूसरे मैच में will jacks खेल सकते हैं, लेकिन दोस्तों इसके चांसेस भी बेहद कम है, क्योंकि RCB टीम एक ऐसा कॉम्बिनेशन चाहती है जिसमें चौथा ओवरसीज उनके पास गेंदबाज हो, वो गेंदबाज खिला सके। और अगर ऐसा कर लेंगे तो will jacks को RCB team as a impact player भी यूज़ नहीं कर पाएगी। इस लिहाज से मेरे हिसाब से एक ऑप्शन यहाँ पर बेहतरीन रहने वाला है, जहाँ पर RCB टीम ये चीज़ कर सकती है। क्या, आइए जानते हैं। पहला तो RCB टीम जो है 3 ओवरसीज प्लेयर के साथ उतर सकती है प्लेइंग 11 में, और चौथे के रूप में RCB टीम जो है will jacks को as a impact player use कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, मैं यही बात कर रहा हूँ कि पिछले मैच में जो अल्जारी जोसेफ हमें खेलते हुए दिखाई दिए थे, उनके प्लेस पर RCB की टीम जो है आकाशदीप या फिर विजय कुमार वैश्य को खिला सकती है। और इसके बाद जब भी will jacks की एज अ इम्पैक्ट प्लेयर दरकार हो, वो सिचुएशन के हिसाब से उन्हें बल्लेबाजी करने के लिए उतार सकते हैं। तो इसी लिहाज से will jacks जो है हमें RCB टीम के प्लेइंग 11 में फिट होते हुए दिखाई दे सकते हैं। बाकी यहाँ पर कोई चांस तो नजर नहीं आ रहा है। अल्जारी जोसेफ के बदले इस मैच में शायद हमें रीस टोपली भी खेलते हुए नजर आ सकते हैं, उन्हें मौका दिया जा सकता है। लेकिन अगर RCB चाहती है will jacks खेले तो उन्हें एक एक्स्ट्रा भारतीय तेज गेंदबाज खिलाना पड़ेगा, जिसके बाद ही will jacks जो है as a allrounder RCB team की प्लेइंग 11 में खेल पाएंगे।
ये थी हमारी छोटी सी वीडियो will jacks को लेकर। आपको क्या लगता है, क्या will jacks को चांस मिलेगा या फिर नहीं? आप भी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर, बहुत ख्याल रखिएगा दोस्तों।